हेलो फ्रेंड्स, आज हम लॉलिता इन 1997 के एक हॉलिवूर्ड मूवे एक्स्प्रेंड करने वाले हैं ये मूवी एक बहुती कॉंट्रवर्शन नौवल पर बेस्ट है ये मूवी एक सची घटना पर आधरीत है इस मूवी में कुछ चीज़े आपको गलत लग सकती है ये मूवी के कैरेक्टर ही गलत है तो चलिए इस मूवी को एक्स्प्रेंड करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा में कैरेक्टर हमबर्ट एक गाड़ी में दिखता है ये इंज्योर्ड है और ये चलता जा रहा है हमबर्ट फिर उसके लाइफ की स्टोरी हमें सुनाता है यह कहता है कि लली ता मेरा प्यार थी मेरा सब कुछ थी, मेरी जिंदेगी थी यह जो स्टोरी है यह हमबर्ट की पॉइंट अफ विव से इसी वज़े से यह ज़रा डियोल हो सकती है आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो अपनी खुद की गलत चीज़ें भी रोमेंटिसाइज करकर या कुछ सही तेरी किसे बताना चाहता है पर आव ज़रा ओपन माइंड रखिये कि चीज़े किस तरह से एक्च्वल में होई होगी और फिर इससे एनलाइज करिये हमबर का बच्वन यानिक 1921 हमें दिखता है हमबर कहता है कि जब मैं छोटा था सिर्फ 14 साल का तभी उसे प्यार हो गया था उसके टाउन में एक लटके आई थी जिसका नाम एनाबेल था इसके प्यार में बढ़ गया था इसके बाद इन दोनों के रिलेशनशिप भी हुई थी एक दोनों दुसरे से बहुत प्यार करते थे पुरा समर इन्होंने एक साथ गुजरा था बहुत सारी मेमरीज इन्होंने बनाई पर इनाबेल को एक बिमारी हो गई इसके बाद हमबर्ड हार्ट ब्रोकन हो गया हमबर्ड फिरम से कहता है कभी दूसरी बार मुझे प्यार हुआ ही नहीं तो हमेशा एनावेल को ही याद करता रहा इसके बाद उसके लाइफ का वो अलग इंसिडन्ट सुनाता है गयता है कि वो प्रोफेसर बन चुका था उसे और एक अच्छी सी जॉब मिलने वाली थी जहाँ पर वो टीचिंग करने वाला था हमबर्ड एक इंगलिश टीचर था और वो फ्रांस जाकर आया हुआ था तो उसे उनके कल्चर पर एक बुक लिखनी थी उसे जॉब को जॉइन करने में थोड़ा सा टाइम था और ये टाइम वो बुक लिखने में बिताना चाता था तोटी शान्ती उसे मिलनी चाहिए इसलिए एक छोटे से गाव में उसके अंकल के साथ हो रहना चाता था जब उसकी अंकल उसे स्टेशन पर लेने के लिए आए और घर लेकर गए तो उनका घर बड़बाद हो चुका था वहाँ आग लगी थी और सब कुछ तबाह हो गया है हमबर्ड को कही न कही तो रहना है तो हमबर्ड के अंकल उनके फ्रेंड की यहाँ इनका इंतजाम करवा देते है अंकल का फ्रेंड पहले ही मर चुका है और उसकी वाइफ अफ वहाँ रहती है फ्रेंड की वाइफ के पास खाली रोम है तो यहाँ पर हमबर्ड रह सकता है फ्रेंड की वाइफ का नाम हेज होता है जब हमबर्ड को देखती है तो इंस्टंटली उससे वह attracted होती है हमबर्ड फ्रांस जा चुका है तो इसे भी यह बहुत अच्छा लगता है हेस विर हमबर्ड को उसका रूम दिखा दिये, जब हमबर्ड रूम दिखता है तो उसे जरा भी पसंद नहीं आता, क्योंकि इसमें बहुत जादा मेश होती है, हमबर्ड फिर अपने प्लांस इंस्टनली चेंज कर लेता है, उसे लगता है कि अब उसे यहां नहीं रहना चाह जाती है, नीचे जब वो उसे लेकर जाती है, तो हेस की डॉर्टर हमबर्ड देखता है, हेस की डॉर्टर का नाम ही लोलिता है, जो हमारी फिल्म का टाइटल है, जब हमबर्ड ललिता को पहली बाय देखता है, तो उसे एनवेल की यात आती है, एनवेल और हमबर्ड दोनो 14 years के ही थे जब एक दुसरे से उन्होंने प्यार किया था और ललीता भी 14 years की है हमबर्ड सिफ ललीता के पास रहना चाता है इसी वज़े से रूम लेने का डिसाइड करता है हमबर्ड काम करते हैं ललीता को देखता रहता है उसका एक डायरी होती है जिसमें ललीता के बारे में लिखता है हमबर्ड फिर कहता है कि बहुत सारी लड़कियों हमसे अगर कोई लड़की तुमें चूज करने होगी तो तुम यह सही से करने पाऊगे तु लिटा के रूम हमबड के रूम के सामने ही होता है रात में हमबढ अपनी बूब पर काम कर रहा होता है उसके टाइप div का आवाज आता है तो लृता आ जाती है हमबड कlei कीजती कि दे रही है कि मुझे असे बैटी गाल पेम वह है में रही करत के नहीं तुम तो मेरे लिए बहुत ही perfect हो जब्म बात कर होते हैं एलिधा जल्दी से अपने रूम में चली जाती है नेक्स जे ललीता हमबर्ट के लिए ब्रेकफास्ट लेकर आती है तो कहती है कि प्लीज मौम को मन बताना मैंने तुम्हारे सब कुछ वेकंस खा लिये है यहाँ पर वो हमबर्ट से फिलर्ट कर रही होती है इसके बाद हमें दीखता है ललीता, हेज और हमबर्ट यह सब जुला जुल रहे होते है यहाँ पर ललीता हमबर्ट के पास ही बेठी हुई होती है हेज शैंपेन पीरे होती है उसका क्लास खतम हो जाता है तो चली जाती है ललीता हमबर्ट से कहती है कि मेरी मदर तुम्हें लाइक करने लगी है तुम जो भी सब कहोगे वो मान लेगी ललीता फिर हमबर्ट को कहती है कि उसे कहो कि हमें लेक पर जाना है ललीता को वहाँ जाना आता है इसलिए उसे मैनुप्रेट करती है हेज फिर वाव पस आती है और यहाँ बातो बातो में हमें पता जलता है कि ललीता बहुत ही अच्छा डांस करती है हमबर्ड कुस का डांस देखना होता है ललीता को जादा यहाँ बेटना नहीं होता तो अंदर जली जाती है मुजिक लगाती है और डांस करती है हमबर्ट और हेज अब ये दोनों अकेले बैलकनी में हैं हेज को इसे बात करनी है पर हमबर्ट इसमें इंटरस्टेड नहीं है वो अंदर जाकता है और ललीता जो डांस करी होती है यही देखने लग जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि ये तीनों लेक पर आये हुए है हेज आज बहुत ही रोमेंटिक होती है वो हमबर्ट से कहती है कि मेरा एक सपना है कि हम सब एक घर में हमेशा के लिए रहे हैं हेज को घर के काम का लोड आता है तो इसलिए वो एक मेर भी रखना चाती है हमबर्ट पोच्छता है कि अगर तुम हमेशा के लिए मेर रहोगी तो वो कहा रहेगी हेज कहती है कि वो ललीता के रूम में रहेगी हमबर्ट पोच्छता है कि ललीता फिर कहा जाएगी हेज कहती है कि जल से जल मैं उससे समर कैम भेज दूंगी और उसके बाद उसे बोटी में डालने वाली हूँ इसके बाद ललीता हमें डारेक्ली समर कैम पर जाती हुई दिखती है हेज ने ललीता को कहा होता है कि हमबर्ड भी इसके लिए एगरी करता है ललिटा को बहुत ही heart broken महसूस होता है जब ललिटा यहाँ से जा रही होती है तो हमबड अपनी खिड़की से इसे देखता है ललिटा गाड़ी से उतर जाती है और हमबड के रूम में आ जाती है उसे गली लगाती है और किस करकर चली चाती है हमबड फिर ललिता की रूम में आता है ललिता के कपड़े हाथ में लेता है और उसकी खुशबू लेता है हमबड को फिर एक मेट आकर हेज का लेटर दे कर जाती है इस लेटर में हेज ने हमबड को प्रोपोस किया आता है लेटर में वो लिखती है कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ अगर तुम यह नहीं चाहते तो तुम यहाँ से अभी चले जाओ क्योंकि उसका डिल चुट जाएगा अगर वो फिर से हमबड को इस घर में देखीगी अब हमबड हमसे कहता है उसके दो विक्स बाद ही हम दोना ने शादी कर ली अगर उसने शादी नहीं की तो ललीता को फिर से कभी भी देख नहीं पाएगा यह ललीता के साथ रहने का उसका एक चांस है इसी वज़े से वो इसे एकसिप कर लेता है एक दिन हेज हमबर्ड की रूम में आती है तो वो कुछ लेकरा होता है एक ड्रॉवर देखती है जो लॉक्ट होता है यह हमबर्ड से बुछती है कि इस ड्रॉवर में क्या है हमबर्ड केता है कि मेरी कुछ सिक्रेट चीजे है इसके बाद हमबर्ड हमसे कहता है कि हेज मेरे साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर हमेशा मैं उसे एगनोर करता रहा इसके पास जाता है और नशे की दवाई लिकराता है जो हेज के खाने में वो मिला देता है जिससे हेज जल्दी से सोच जाया यानि कि उसके साथ वो कुछ कर नहीं पाये एक दिन हमबर्ड बाहर गया था और जो वो घर पर वापस आया तो हेज रो रही थी हमबर्ड का ट्रॉर उसने ओपन कर लिया था हमबर्ड जो भी सब चीजे ललीता के बारे में हेज के बारे में लिखता था ये सब उसमें है हमबर्ड ने लिखा था कि हेज एक भैसी है इ पर इस कहती कि अगर तुम चाहते हो तुम ये घर भी रख सकते हो पर जलसी जल्दी मुझे डिवोस देदो हमबर्ड को अब क्या करना चाहिए ये कुछ भी समझ में नहीं आता हमबर्ड कहता है कि हम कुछ ड्रिंक्स लेते हैं इसके बाद में तुम्हें सब कुछ हमबड थोड़े ताइम में डिंग बनाता है जब लीविंग रूम में आता है तो उससे एक कॉल आता है इस कॉल पर उससे पता चलता है कि उसकी वाइफ मर चुकी है कि मेरी वाइफ तो घर में ही है जब वो देखने के लिए जाता है तो हेस वहाँ नहीं होती मुष ratchet बाहर हमबर्ड ऑप बहुत ही म servants है क्योंकि उसे और लेटा के बीच में सिर्फ हेस थी और वह अब मिठ चुकी हैjer हमबर्ड फिर लेका को लेना के लिए समर केम बाता ह他是 हां कि समर केम की लेड़ि membrane कि उसे कहती है कि लेका को लेना के लिए चारली को में भेशती हूँ चारली और ललीता एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड है ये सुनकर हमबर्ड को जरा जिलस में सुझता है ललीता हमबर्ड को देखकर बहुत ही खुश है ललीता अपने मदर के बारे में हमबर्ड से पुछती है ललीता को पता नहीं है कि उसकी मदर मर चुकी है हमबर्ड कहता है कि मदर बिमार है इस वज़े से उसमें लेने के लिए नहीं आई गाड़ी में ललीता हमबर्ड से कहती है कि मैं तुमसे फेद फूल नहीं रही हमबड फिर गाड़ी रोक लेता है और ये दुनों दूसरे को किस करते है तब वहाँ से एक पुलिस की कार आ जाती है यहाँ इस एरिया में एक चोर था जिसको ढून रहे है ललीता हमबड के लाब में बेटी हुई है यह देखकर बुलिस भी शर्मा जाता है और आगे चला जाता है हमबड ने ललीता और उसके लिए एक अच्छा सा होटेल बुक किया होता है वो एके रूम बुक करता है जहाँ पर एक की बेट में ललीता के साथ उसे सोना पड़े होटेल के लॉभी में ललीता एक आदमी को देखती है इस आदमी के डॉक के पास ललीता जाती है यह आदमी कहता है कि मेरा डॉक किसी को पसंद नहीं करता पर तुम उसे अच्छी लगती हो इसके बाद हमबड ललीता को उसके रूम में लेकर जाता है ललीता जब इदेखती है तो बूछती है कि क्या हम दोनों एक ही बेड़ पर सोने वाले है अगर मदर को पता चला तो हम दोनों को मार देगी हमबट फिर एक्सक्यूस बनाता है वो कहता है कि हम उतने रीज नहीं है कि दो अलग-अलग रूम ले सके हमबट ललीतों को बताने की कोशिश करता है कि वो दोनों एक ही रूम में है तो उन दोनों में कुछ हो सकता है पर यह बोल नहीं पा रहा होता तो ललीता ही यह बोल देती है रात में जब यह दोनों डिनर करें होते है तो डिनर टेवर पर ललीता कहती है कि मैं उस आदमी को जानती हूँ वही आदमी है जिसके डॉक के साथ ललीता पहले खेल रही थी ललीता कहती है कि एक बहुत ही famous writer है इसने बहुत सारे plays लिखे होते है ललीता इस आदमी से attracted होती है जब ये दोनों अपने room में आ जाते है तो हमबर्ड ललीता के shoes विगरा निकालता है ललीता बोलती है कि क्या मैं तुम्हें बताओ कि क्या में मैंने क्या क्या किया था हमबर्ड कहता है कि अब तुम अच्छे से race करो इसके बाद हम तुमारी सब कुछ story सुनेंगे हमबर्ड smoke करने के लिए बाहर आ जाता है यहाँ पर उसे फिर से वो writer दिखता है यह जो writer है इसका नाम होता है Quilti Quilti और हमबर्ड एक दुसरे से बात करते है जनरल वेदर के ऐसा है किस तरह का यह hotel है इसके बारे में वो बात करते है पर हमबर्ड को हमेशा लगता है कि Quilti उसकी daughter के बारे में ही बात कर रहा है यह जो वो आज ललीता के साथ है तो उसे वो जरा डर रहा है उसका conscious उसे कह रहा होता है कि सब लोग को पता है कि वो ललीता के साथ क्या करने वाला है हमबर्ड फिर रात में आकर ललीता के बेड़ पर ही सो जाता है जब सुबह होती है तो ललीता उसे किस करने लग जाती है उसकेखार में कुछ बात उसे कहती है हमबड surprise होता है वो कहता है क्या तुमने ये सब चीजे की क्या हैं पर लँलीता कहती है कि तुम surprise हो जाओगे इसके बाद ये दोनाई दूसरे के साथ intimate हो जाती है नेक सिन में ये ट्रेवल कर रहे है हमबड हमसे कहता है उसे फिर वो सज पता देता है, ललीता रात में बहुत रोती है, वो हमबड को हेट करती है, पर थोड़ी दैर में हमबड के पास आ जाती है, हमबड केता है कि उसने मुझे फिर माफ कर दिया था, उसके पास कोई option में नहीथा, क्योंकि उसकी मदर मर चुकी है हमबड ललीता के साथ पुरी गंटी घुमना चाता था ये दोनों अब उनके जर्नी में चल पड़े अब ये दोनों ट्राइवल करते थे ललीता हमेशा हमबड को चिड़ाती रहती थी उसे एरिटेट करती थी पर हमबड भी ये सब सैन कर लेता था हमबड ने ललीता को ड्राइव कैसे करना है ये सब सिखाया हमबड कहता है कि मैं बहुत ही खुश था पूरे आकाश की खुशी मुझे मेल रही थी मुझे पता था कि जो सब हो रहा है ये सही नहीं है पर इससे उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता था कभी कभी ललीता को अपनी मदर की याद आदे थी तो वो बहुत रोती थी हमबड की छुट्टी अब खतम हो चुकी है जहाँ पर उसे जॉब करना है वह उसे जाना होता है जहाँ पर उसे जॉब करना होता है उस सिटी में वो ललीता के साथ मूव हो जाता है ललीता को भी एक स्कूल में वहाँ एडमेशन लेकर देता है ललीता की स्कूल बहुत ही open minded है ललीता को भी जादा पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है तो इस स्कूल उसे support करती है थोड़े दिन गुजर जाते हैं और इनका रूटीन अच्छे से चल रहा होता है कूल में एक play होने वाला है जिसका part ललीता को बनना है पर हमबड को लगता है कि ललीता अगर दूसे लेड़कों से मिलेगी तो उसके साथ उसका चक्कर हो सकता है इसे वाज़े से वह insecure है और ललीता को मना करता है ललीता मानने वालों मैंसे नहीं है ललीता हमबड के पास जाती है और उसे रिजाती है और उसे वो मना ही लेती है हमबड ललीता को थोड़े से पैसे देता है कि अपने आप पर वो खर्च कर सके ललीता ये पैसे भी ज़रा बढ़ा लेती है एक दिन ललीटा की टीचर ललीटा के बारे में बात करने के लिए हमबट को बुलाते हैं वो ललीटा को लेकर ज़रा चिंदी थे हमबट बोचता है कि किस वज़े कि तुम्हें चिंदा है हमबर्ट थोड़ा सा डरने लग जाता है उसे शक आता है कि ललीटा ने उन्हें सब कुछ बता दिया होगा पर यह इसके बारे में नहीं होता ललीटा के टीजर कहते है कि ललीटा जब sex education का topic आता है तो उसमें बहुत ही disinterested है हमबर्ट थोड़ा सा हसता है पर अबने आपको control कर लेता है हमबर्ट कहता है कि मैं इसके बारे में उसे समझाओंगा एक दिन हमबर्ट को piano teacher का call आता है ललीटा actual में उसके piano के classes कर ही नहीं रही है हमबर फिर ललीटा को बोचता है तुम्हारे classes के से चल रहे हैं ललीटा कहती है एकदाव मस्ट चल रहे है हमबर्ट कहता है कि तुमने दो classes मिस्ट की है तुम कहा थी ललीटा कहती है कि मैं मेरे friend के साथ थी वो play की तैयरी कर रही थी हमबर्ड इस वर बिलिव नहीं करता ललीता से उसकी फ्रेंड का नंबर लेता है ललीता ने जो कहा था उसकी फ्रेंड भी वही कहती है ललीता फिर गुसे में घर से बाहर निकल जाती है हमबर्ड उसे सिटी में बहुत ढूनता है ललीता एक कैफे में होती है ललिता फिर उसे कहती है कि मैंने अपना मन बना लिया है वो हमबड के साथ सब कंट्री घुमना चाती है पर इस बार ललिता लोकेशन चूज़ करेगी हमबड को भी सुन कर बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसे लगता था कि ललिता उससे दूर जाना चाती है यह दोनों फिर अपने सफर में निकल पड़ते हैं यह अलाग अलक टाउन गुमते हैं पर एक दिन हमबड नोटिस करता है कि उनका कोई पीछा कर रहा है यह ललिता को एक नोटबूर निकालने के लिए कहता है और उस पर नमबड नोट कर लेता है ललिता हमेशा चिंगम खाती रहती है तो हमबड कहता है कि इस पर चिंगम मत लगाना एक दिन हमबड गाड़े में पेट्रोल भरवाने के लिए रुकता है तो ललिता किसी से बात करी होती है यह वही आदमी है चो इनका पीछा कर रहा था हमबड जल्दी से भागते भागती ललिता के पास जाता है पर तब तक वो आदमी वहाँ से निकल चुका है हमबड ललिता से पूछता है कि आदमी क्या बोच रहा था ललिता कहती है कि वो आदमी सिर्फ डारेक्शन बोच रहा था हमबड भी लगीदा को समझाता है कि तुम्हीं यंग हो और लोग तुम्हारा एडवांटेज लेना चाते है तुम्हें किसी भी स्टेंजर से बात नहीं करनी है अब फिर से थोड़े दिन गुजर जाते है एक दिन यह जंगल से जा रहे है और फिर से हमबड को लगता है कि उनका कोई पीचा कर रहा है हमबड एक जगा पर गाड़ी रोक लेता है उनकी पीचे पे जो उसका पीचा कर रहे थी एक गाड़ी भी रोक जाती है हमबड गाड़ी से बाहर निकलता है और उस गाड़ी के सामने चलने लग जाता है जो उनका पीचा कर रहा था वो जल्दी से गाड़ी रिवर्स में लेता है और वहाँ से भाग जाता है आगे चल कर हमबर्ड फिर से लिलिता को कहता है कि उसे वो कागस दे जिस पर उसने नमबर प्रेट लिकी हुई थी पर लड़ीता ने इस पर जिंगम जिटका दिया था और गाड़ी का नमबर इस कागस पर नहीं है हमबर्ड बहुत इचिर जाता है और लड़ीता को स्लैप करता है ललिता रोते-रोते गाड़ी से बाहर निकल जाती है यह उस फ़र बहुत नाराज है पर हमबर्ड उसके पास आता है और उसे सौरी कहता है एक टाओं में हमबड और ललिता एक मॉडल में रुखती है हमबर्ड कुछ फूरूट से गरा लेने के लिए बाहर जाता है कि ऐसे पैसे तुम क्यों सेव कर रही हो पर ललीता इस पर कुछ भी बोलती नहीं इन पैसों को ले गए इन दोनों में जगड़ा हो जाता है। हमबर्ड को लगता है कि ललीता उसे छोड़ कर भाग जाना चाती है। इसके उसे रात में बुरे सबने भी आते हैं। फिर से ट्राइवल करने लग जाते हैं पर ललीता की तब्यद जरा खराब हो जाती है। यह जरा वाइरल इंफेक्शन है। तो ललीता को हॉस्पिटर में क्या करता है। ललीता के सी है । यह वो पूछता है। भाक ही नर्स कहती है कि उसके अंकल आये थे और उसे लेकर चले गये। अमबर्ड बहुत ही डर जाता है कि इसा कैसे हो सकता है। अ हमबर्ड आदमी ललीता को लेकर गया था उसने अपना नाम और अपनी साइन दी थी तो अब हमबर्ट को उसके हैंड्राइटिंग पता है हमबर्ट अलग-अलग सिटीज में जाकर वो उसकी हैंड्राइटिंग ढूनता है मॉटल के रेकॉर्ड चेक करता है उसे हमेशा से पता जल जाता है कि इस मॉटल में ललीता और वो आदमी रुके थे हमबर्ट हम से कहता है कि ललीता को ढूनने के लिए उसने पूरे दो महिने लगा है पर फेबी उसे ढूननी पाया अब इसके बाद डिरेक्ली तीन साल गुजर जाते है हमबर्ट को एक दिन ललीता का लेटर मिलता है इस लेटर में ललीता लिखती है कि अब उसके शादी हो चुकी है वो अपने हस्बन के साथ रह रही है और उसे बेबी होने वाला है ललीता को कुछ पैसु की जरूरत है जो वो माग रही होती है उसका एड्रेस भी उसने लिखा होता है हमबर्ट अब ललीता से मिलने के लिए निकल पड़ता है वो अपने साथ एक गन मिलेता है तागे प्रैक्टिस करता है जो ललीता को उससे जुदा करकर लेकर गया था उससे उसे बदला रेना है फाइनली वो ललीता के पास भूर चाता है हमबड ललीता के हस्बन को देखता है ये वो आदमी नहीं है जो उनका पीछा कर रहा था हमबड उसे बात नहीं करना चाता हमबड ललीता से बुच्छता है कि हो कौन था ललीता गए थी है क्या तुम्हें अभी भी पता नहीं है ललीता जिसके साथ गई थी वो क्विल्टी था यह वही वैटर है जो पहली बार मौटे मेंगी नहीं मिला था जिसके कुट्टे के साथ ललीता खेल रही थी ललिता इस आदमी से attracted हो गई थी इसे वज़े से उसके साथ वो चली गई थी ललिता फिर कहती है कि वो बुड़ा आदमी था वो sexually active नहीं था पर उसे छोटी लड़कियों की फिल्म बनाना अच्छा लगता था वो मुसे भी वही काम करवाना चाहता था इसलिए मैं वहाँ से भाग गई इसके बाद वो दूसरे लड़के से मिली और उससे उसने शादी कर ली हमबट फिर ललिता को कहता है तुम्हें जो पैसे में देने वाला हो यह तो तुम्हें मिलने वाले है पर इससे पहले मैं तुमसे कुछ क्वेस्चन पूछना चाहता हूँ क्या तुम फिर से मेरे साथ रहना चाहती हो अगर ललिता उसके साथ रहेगी तो उससे सब कुछ देना चाहता है उसके बहुत ही पैयर में है यह ललिता से कहता है ललीता बोलती है कि मैं कभी भी तुम्हारे प्यार में नहीं थी मेरे पास कोई option नहीं था इसे वज़े से मैं तुम्हारे साथ रहे रही थी ललीता को सिर्फ thousand dollars चाहिए थे पर हमबड उसे four thousand dollars दे देता है हमबड हमसे कहता है कि ललीता कैसे भी हो अगर वो मुर्जा भी जाये फिर भी उससे हमेशा प्यार करता रहूंगा कभी भी वो उससे भुला नहीं पाएगा हमबड फिर से हमें गाड़ी में दिखता है और वो injured हो चुका है हमबट हमसे कहता है कि ललीता के साथ मैंने जो भी सब किया वो सब जीजों को में रिग्रेट करता हो यह सब करने के लिए वो शर्मिंदा है पर लास्ट टाइम ललीता को मिलने के बाद उसने जो किया वो से रिग्रेट नहीं करता इसके बाद वो डारेक्टली क्विल्टी जो इक्जामिन पर गोली चलाए Quilty फिर डर गया Quilty बोला कि मैंने उसके साथ कुछ भी गलत नहीं किया है मैं वैसे भी कुछ लट्टियों के साथ करनी सकता Humbird उसे मार सकता है तो Quilty उस पर जबग पड़ता है Humbird फिर से कंट्रोल में आ जाता है क्विल्टी कहता है कि तुम भे इतने सीधी नहीं हो तुमने भी उसके साथ गलती चीज़ी की थी तुमें क्या लगता है कि अगर तुम परफेक्ट होते तो मेरे साथ आती यह दोनों फिर से जगड़ा करने लग जाते है और हमबर्ट क्विल्टी को मार देता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि गाड़ी में वो इंजोर्ड है पर यह खुन क्विल्टी का था उसका पीछा आप पुलिस कर रहे है आगे चल कर वो गाड़ी ठोक देता है और एक माउंटन के पास आता है यहाँ पर एक गाव है जहाँ बच्चे खेलने की आवाज आती है हमबर्ट हमसे कहता है कि मुझे बच्चों की आवाज है पर मुझे वो अच्छी नहीं लगी उस आवाज में ललिता का आवाज नहीं है ललिता अब उसके साथ नहीं है इसके बाद हमें बताया जाता है कि हमबर्ड को पुलिज ने पकड़ लिया था जब वो प्रिजन में था तब उसे एक बिमारी हो गई और 16 नोएंबर 1950 में वो वही मर गया लली ता प्रिणन थी पर उसकी एज कम है तो उसी साल क्रिस्मस में 1950 में वो चाइल्ड को बर्द देते देते मर गई यहीं मूवी एंड हो जाती है अब अगर हम इस मूवी के कैरेक्टर के बारे में यानि के हमबर्ड के बारे में बात करें तो यह से मूवी हमबर्ड के point of view से है मैंने आपको पहले ही बताया था कि आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो अपने flaws किसी को भी नहीं बता था इससे तरीके से जब इस स्टोरी चल रही थी तब मूवी में हमें दिखता है कि ललीता उसे flood कर रही थी पर यह क्या सच-फूच में हुआ था यह हमें जानने का कोई भी तरीका नहीं है अगर हम इसे objectively देखे तो ललीता की मदर मर गई थी ललीता के पास कोई भी option नहीं था तो इसलिए उसे हमबट के साथ रहना पड़ा एक तरह की ललीता की kidnapping ही उस नहीं की थी आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो बली से वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहे तो तो बले इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल नोटिविशन आइकन दबने मत भूले है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie की साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खयाल रखिये